यहां पर मा चुदा गया है पूरा दोस्तों स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में सपमेरी भिलेज में आज बात कर रहे हैं हम लोग दिगलवेंग पढ़कंड के अंतरगत जो की धंतोला पंचायत के अंदर में आता है जो की गरबंडगा से लेकर दिगलवेंग की रास्त विर्षायति भाल फिस्तव है ऑले तुम्हास पूरा राकशाया पुद्विक अच़्वाल नषिक का काम चालू है तूर्की मादर छो सोंने नहीं बनाता है यहाँ पर रोड़ जहां पर देख सथे हैं डर्प छत्रोत से कटा हुआ है मगर आज तक नहीं बना है यहां तक नहीं बना लोगोड 21 eau में है मझर अफी तक नहीं बना है यह फूला नमें हे जनता को आप मुर्ख समझना बंद कर दीजिए इस प्रकार की बचकाना बाते हैं किसी के गले नहीं उतरती लोग मजाग उड़ा करें बहुत मनुष्छ लग रहे हो मत को रुड़ान दो रुड़ान बहुत बुड़े लग़े लग़े तोबा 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 थारा मूट खरब कर दिया आदमी पूरा करबर है इसका कहना है आप एक बार इतर घुमा दिये देख सकते हैं कि यहां को पूरी तरह से जरजर क्या हुआ है हमारे फोजी जवान आ रहे हैं मगर आने नहीं पा रहे है क्यूंकि पूरी तरह से कट चुका है तो मैं आपको आगे की ओर दिखा रहा हूं आई आए अभी बजा आएगा ना भीडू तरह से दिनानत पास है निजिए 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 याफ फूरा कट चुका है अबर यहांकि डायर कट सन फैना कि यह यह दाइबर्सन है हां और यह पाणी मारो ममशे म सबस्क्राइए contexto ऑच में आग को रेए इसका अगर मजाब मोला जाईगा नए आ है जब से डाइवर्शन बनाने के लिए जितना भी खर्चा आया था वो पूरा खर्चा किया गया था मगर भर जाना नहीं किया है जब यह डाइवर्शन है तो इसमें एक ट्रेक्टर भी नहीं पास हो रहा है तो यह क्या है तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं यहां पर पूरी तरह से पाणी का जरजर क्या हुआ है क्योंकि आने जाने की रास्ता नहीं है कितना पाणी है बाबू जनता को आप मुर्ख समझना बंद कर दीजिए इस प्रकार की बचकाना बातें किसी के गले नहीं उतरती लोग मजा प्रकाइब कंबर तक है देख सकते हैं यहां पर ट्रेक्टर नहीं जारा है और हम इसे अभी से बात कर रहे हैं कि क्या तखलीव है आपको यहां से जो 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 से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे मजा आया है और में यह जो मजा है हिंदुस्तान के जो कि गारी निकालने में दिक्कत हो रहा है तो यहां पर पुड़े गाउवाले मिलके यहां पर जनता को आप मुर्ख समझना बंद कर दीजिए इस प्रकार की बचकाना बातें कि किसी के गले ने उतरती लोग मजा घुड़ा पोला जो कि दिया है लाइट का और यहां पर अच्छी तरह से जाने उने का अच्छा परवंद किया है गाउवाले मिलके और यह कर ट्रेक्टर रिखा हुआ है जो कि एस एस बी के तरफ से है तो इन में मतलब आने जाने में दि कि देख सकते हैं यहां पर RCC का रोड है और यहां पर नदी से सटे हुए यहां पर आगे की और आपको मैं इसकूल दिखा रहा हुँ देख सकते हैं पर पूरा तरह से साला इतना यह खड़ाप कर दिया है इसकूल जाने का इलिए एक रास्ता नहीं है कौन ही लोग कहां से आते हैं दिगल बैंक परखंड के अंतरगात धंतोला पंचायत में एक भी अच्छी तरह से रोड नहीं है जनता को आप मुर्ख समझना बंद कर दीजिए इस प्रकार की बचकाना बाते हैं किसी के गले नहीं उतरती लोग मजा गुड़ा जो की देख सकते हैं यहां पर नदी से सटे हुए एक रोड की अवे सकता है इसकूल जाने के लिए बच्चों को मगर अभी तक एक रोड नहीं बना है और बोलता है कि यहां पर फोर्जी का जमाना है फोर्जी का जमाना है मगर साला यहां पर टूजी भी नहीं पकड़ता है देख सकते हैं पर नदी के किनारे भी मरमत नहीं हुए है और आगे की और दिखा रहा हूँ मैं आपको कटान जो की नदी के द्वारा कट चुके हैं देखिए दोस्तों यहां पर हाथी रुबा से नजदिक ब्याठ टूला पहुचता है मगर यहां पर नदी से सटे हुए गाउं है जो की लगभग 200 से 300 आदमी यहां पर बसर गुजर करते हैं तो देख सकते हैं पर नदी पास में पहुच चुका है तो आप यहां पर देख सकते हैं सीओ के द्वारा यहां पर फूल पात दिया हुआ है इसको फूल पात करते हैं वा मोदी जीवा वा वा मोदी जीवा वा वा यहां पर बुल्डेजर पहुचाना चाहिए और यहां पर आलग अलग तरीकों से बोड़ा में कसके मिट्टी भड़के कटान में देना चाहिए मगर यहां पर फूल पात दिया हुआ है इसको पूजा किया जाता है देखिए यहां पर आपको पूरी तरह से आपको मैं इसकूल दिखा रहा हूँ जो कि इसकूल जरजर होके तूट गिया है नदी के किनारे सटे हुए है यहां पर पानी देख सकते हैं यहां पर बच्चो कैसे जाएंगे यहां पर इसकूल क्योंकि यहां इतना कीचर है की सीओ के द्वारा ध्यान नहीं दिया जाता है मैं आपको कंटीनू दिखा रहा हूँ है पर एक बिल्डिंग बन रहा था जो देखते हैं यहां पर बिहाट टोला के इसकूल का नजारा जो की इस तरह है और यहां पर इसकूल था इसकूल को भी नहीं बचा पाया दिगल बैंक परखंड के अंतरगत सीओ लोग जिस तरह देख सकते हैं यहां पर किस तरह यहां पर बैठाया गया है और यह इसकूल है इसकूल में देख सकते हैं क्या नजारा है इसको कटने में कुछ ही दिक्कत का सामना करना पड़ेगा क्योंकि यहां पर सरकार ध्यान देता तो यह सरकारी प्रोपर्टी नुक्सान नहीं होता यहां देख सकते हैं यहां पर कुछ नहीं दिया हुआ है और जन्ता को आप मुर्ख समझना बंद कर दीजिए इस प्रकार की बचकाना बात हैं किसी के गले नहीं उतरती लोग मजाग उड़ा वाँ मोदी जी वाँ